भगवान शिव अपने भक्तों के व्रत और पूजा पाठ से बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। अपने भक्तों से महादेव साक्षात मिलने न आकर उन्हें स्वप्न में दर्शन देते हैं या उन्हें कुछ संकेत देकर अपनी मौजूदगी का एहसास कराते हैं। संकेतों के माध्यम से भगवान शिव अपने भक्तों से यह कहना चाहते हैं, अब उनके जीवन में दुखों का अंत होगा, धन से जुड़ी हुई समस्या, अब उनके जीवन का आर्थिक संकट दूर होने वाला है। भगवान शिव अपने भक्तों को सपने या संकेतों के माध्यम से अपने होने का आभास कराते हैं। भोलेनाथ संकेतों के माध्यम से बताते हैं, वह अपने भक्तों पर अत्यंत प्रसन्न हैं, इसलिए इन संकेतों को अति शुभ मानना चाहिए। यदि आप सपने में किसी देवी देवता को देखते हैं तो समझिए कि आप अपनी परेशानियों से निजात पाने वाले हैं। सपने में कई बार ऐसी चीज़ें दिखाई देती है जो भविष्य में घटित होने वाली घटना का संकेत देती हैं। यदि आपको सपने में भगवान शिव से जुड़ी हुई चीज़ें दिखाई दे रही हैं तो इसका सीधा अर्थ है कि महादेव का आशीर्वाद आपके ऊपर है। इंसान के साथ होने वाले शुभ या अशुभ संकेतों को भगवान स्वप्न या संकेतों के द्वारा बताते हैं। यदि बुरे दिन कटने वाले हैं तब भी भगवान शिव आपको संकेत देते हैं, या बुरे दिन या कुछ घटनाएँ होने वाली हैं तब भी भगवान शिव आपको सपने के माध्यम से बताते हैं। आइए जानते हैं भगवान शिव से जुड़ी हुई चीज़ें सपनों में देखना। पहला संकेत होता है सपने में शिवलिंग देखना। सावन के महीने या सोमवार के दिन सपने में अगर आपको शिवलिंग दिखाई देता है तो तो समझ जाइए कि भोलेनाथ आपसे बहुत प्रसन्न हैं। यदि आपको सपने में सफ़ेद शिवलिंग दिखाई देता है तो यह शुभ माना जाता है। सफ़ेद रंग आध्यात्मिक या शांति का प्रतीक होता है। हमारी आर्थिक उन्नति के साथ साथ हमारी आध्यात्मिक उन्नति भी होने वाली है। भोलेनाथ हम पर प्रसन्न है, हमें कार्य में सिद्धि मिलने वाली है। ये सपने हमें बताते हैं कि हमारे द्वारा किए गए पूजा पाठ महादेव तक पहुँच रहे हैं। सपने में शिवलिंग दिखाई देना हमारी परेशानियों का अंत होता है। अगर आपको भी सपने में शिवलिंग दिखाई दे तो पूजा पाठ के साथ साथ नाम जप भी करें। सपने में शिवलिंग को देखना मंत्र सिद्धि का भी संकेत होता है। अगर आपको सपने में शिवलिंग दिखाई दे तो आप नियमित स्नान कराना शुरू कर दें। दूसरा प्रमुख संकेत है सपने में भस्म देखना। सपने में भस्म देखना भी एक शुभ संकेत माना गया है। भस्म भोलेनाथ अपने शरीर पर धारण करते हैं। यह कोई साधारण भस्म नहीं है। यह बहुत ही कल्याणकारी भस्म होती है।
अगर आपको भी भोलेनाथ की भस्म दिखाई दे, सपने में भस्म दिखाई दे तो यह महादेव का संकेत है कि आप पूजा पाठ में और अत्यधिक लीन हो जाएं। भगवान शिव चाहते हैं कि आप सांसारिक मोह माया छोड़कर स्वयं को उनके चरणों में अर्पित कर दें। महादेव की भस्म सपने में देखने का अर्थ है कि महादेव अत्यंत प्रसन्न है, वह अपना रूप और अपनी सिद्धियां आपको प्रदान करना चाहते हैं। ये स्वप्न लाखों व्यक्ति में से कुछ व्यक्ति को ही आता है। तीसरा संकेत है नाग नागिन का जोड़ा देखना। सपने में सांप या नाग नागिन का जोड़ा देखना कोई सामान्य बात नहीं है। इस व्यक्ति को सावन के महीने में सपने में नाग या नागिन का जोड़ा दिखाई दे, वह अत्यंत भाग्यशाली होता है। नाग नागिन का जोड़ा प्रेम और को समर्पित है। अगर आपको नाग नागिन का जोड़ा सावन या सोमवार के दिन दिखाई दे तो समझ जाइए कि आपका वैवाहिक जीवन काफ़ी खुशनुमा होने वाला है और जिसका विवाह नहीं हो रहा है उसका जल्द ही विवाह होना निश्चित हो जाएगा। और सपने में नाग नागिन को देखने का अर्थ यह भी होता है कि आपको धन लाभ होने वाला है। चौथा प्रमुख संकेत है कि सावन के महीने में मेढक या मछली को देखना। यदि सावन के महीने में आपको ऐसा सपना आए कि मेढक बोल रहा हो और मछली तैर रही हो तो इसको बेहद ही शुभ स्वप्न माना जाता है कि यह स्वप्न दर्शाता है कि आपका जीवन पूरी तरह से बदलने वाला है, आपकी किस्मत चमकने वाली है। मेढक का बोलना शुद्धता और मछली का तैरना धन को आकर्षित करता है। पांचवा संकेत है सपने में शिवजी को तांडव करते हुए देखना। यह सपना आपके लिए शुभ नहीं है, यह सपना आपके लिए अशुभता का प्रतीक है। सपने में अगर यह दिखे तो समझ जाइए कि आपके ऊपर कोई मुसीबत आने वाली है। शत्रु या वाद विवाद से संबंधित हो सकती है या आपने ऐसा कोई कार्य किया है जिससे महादेव आप पर क्रोधित हैं। इसलिए जब आपको यह सपना आए तब आप शिव मंदिर जाकर उनकी पूजा कर कर शिव चालीसा करें और उनसे प्रार्थना करें इस संकट से निवारण के लिए। छठवां प्रमुख संकेत है सपने में प्रभु श्री राम को या हनुमान जी को देखना। जब महादेव अपने भक्तों से अत्यधिक प्रसन्न होते हैं तब ऐसे सपने आते हैं। इसका अर्थ है कि महादेव ने आपकी पूजा को स्वीकार कर लिया है, अब वह आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना को पूर्ण करेंगे। सातवां प्रमुख संकेत है सपने में शिव मंदिर को देखना। यदि आपको भी सपने में शिव मंदिर दिखाई देता है तो आप खुद को तैयार कर लीजिए एक सच्चा शिव भक्त बनने के लिए। जिस दिन आपको यह सपना आए उस दिन से प्रतिदिन शिवलिंग को स्नान कराना प्रारंभ कर लीजिए।
आठवां संकेत है सपने में अपने पूर्वज या सफ़ेद वस्त्र धारण किए हुए व्यक्ति को देखना। जब आप भगवान शिव की सेवा शुरू करते हैं तब सबसे पहले आपके पितृ ही प्रसन्न होकर आपको आशीर्वाद देने आते हैं। नौवां संकेत है सपने में बैल देखना। बैल यानी नंदी। नंदी को भगवान शिव का अत्यधिक प्रिय भक्त माना गया है। लोक कथा के अनुसार नंदी आपके मनोकामनाओं को शिवजी तक पहुंचाते हैं। यदि आपको भी सपने में नंदी दिखाई दे तो समझ जाइए कि आपकी भी कोई मनोकामना पूर्ण होने वाली है। जिस दिन आपको यह सपना आए उस दिन आपको बैल की सेवा करनी चाहिए। दसवां संकेत है सपने में शेर देखना। माता पार्वती का प्रिय वाहन शेर है। जब भगवान शिव आपसे प्रसन्न होते हैं तब माता पार्वती भी आपको सपने के द्वारा संकेत देती है। ग्यारहवां संकेत है सपने में भैरव या भूत प्रेत देखना। कभी कभी महादेव के दूत भूत प्रेत का सपना दिखाकर उसको डराने का प्रयास करते हैं, पर आपको घबराना नहीं है। महादेव के दूत आपकी परीक्षा ले रहे हैं। इस परीक्षा में सफल होते ही महादेव के दूत आपके साथ चलने लगेंगे और हर प्रकार से आपकी रक्षा करेंगे। कई बार आपको नदी दिखाई देती है तो वह मार्कंडेय नदी होती है। सपने में कई बार आपको साधु संत भी दिखाई देते हैं, क्योंकि वह भगवान शिव और उनके दूत होते हैं। सावन के महीने में आपको शिवलिंग, डमरू, त्रिशूल, बैल दिखाई दे तो, तो इसका सीधा अर्थ है कि भगवान शिव की कृपा आपके ऊपर पड़ चुकी है। अगर आपको भी यह संकेत दिखाई दे तो आप भी प्रतिदिन भगवान शिव की सेवा करना प्रारंभ कर दीजिए। आपका जीवन चमत्कारों से भर जाएगा। ऐसे में रुद्राक्ष की माला से प्रतिदिन ओम नमः शिवाय का जाप करें।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो कमेंट में।
जरूर बताएं और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें।